मंदिर के नाम पे या चाहे धर्म के नाम पे अगर आप नहीं कुछ कर सकते हैं तो सहयोग तो कर सकते हैं।
तो मन की बात है, आपकी इच्छा है आप जाइए, नहीं इच्छा है नहीं जाइए। Ram Mandir बन रहा है, लोग जा रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा होगा, भीड़ होगा, पूजा पाठ होगा, तो इसमें राजनीति क्या होगा?
मस्जिद में जाके चादर ओढ़ाते हैं और हमारा Ram Mandir बना है तो Ram Mandir में क्यों नहीं जाएंगे।
बाईस जनवरी को अयोध्या में रामलला का प्राण प्रतिष्ठान होना है। ऐसे में विपक्ष के कई नेताओं के पास निमंत्रण भेजा गया, मगर विपक्ष के कई नेताओं ने, सोनिया गांधी समेत कई नेताओं ने प्राण प्रतिष्ठान में जाने से मना कर दिया है। अब ऐसे में हम पटना के बेली रोड में मौजूद है और यहाँ पर एक छोटी सी चाय की दुकान है जहाँ पर लोगों का जमघट लगा था और यहाँ पर चाय की दुकान पर लोगों से जानेंगे कि इनकी क्या राय है, क्या विपक्ष के नेताओं को वहाँ पर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे कुछ लोग हैं। सर, क्या नाम है आपका?
ब्रजेश पांडे मेरा नाम हुआ।
विपक्ष के कई नेताओं ने Ram Mandir में जाने से मना कर दिया है प्राण प्रतिष्ठान में, क्या कहेंगे आप?
वो अपना इज्जत बचा रहा सब।
इज्जत बचा रहा है क्यों? हाँ,
हाँ, वो लोग काम नहीं किया तो जाए कैसे जाएगा, मुँह दिखाने नहीं जाएगा वहाँ।
अच्छा,
मुँह दिखाने के लिए वो लोग है जो काम किया उसको जा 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 रहा है,
हम्म हम्म तो विपक्ष के लोग नहीं जाएंगे वहां पर, मतलब आपका ये कहना है कि वो लोग शर्मा रहे हैं वहां जाने से।
नहीं जाएगा। हाँ, शर्म आ ही रहा वो लोग के, लोग को शर्म आ रहा है।
हाँ, क्या कहना चाहिए आप उन लोग को?
उन लोग का हम लोग क्या कहेंगे, उन लोग को सलाह देंगे जाइए मोदी जी का सहयोग कीजिए।
सहयोग करना चाहिए।
हाँ, सहयोग करना चाहिए मोदी जी का,
हाँ, तो विपक्ष के नेताओं ने मना कर दिया है। अच्छा, लालू जी को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
लालू जी को जाना चाहिए।
कुछ किए तो सहयोग तो कर सकते हैं।
हाँ,
जब मंदिर के नाम पे या चाहे धर्म के नाम पे अगर आप नहीं कुछ कर सकते हैं तो सहयोग तो कर सकते हैं।
उन लोग सब बुला दिया ना,
नहीं जा सकते हैं कुछ सहयोग कर दीजिए, मत जाइए आप, शर्म लग रहा है मत जाइए, लेकिन सहयोग तो कर सकते हैं भैया, राम के नाम पे, भगवान के नाम पे। हर कोई कहीं से चंदा दे देता है भगवान के नाम पे, नहीं देता है तब
तब वो क्या लगता है लोग काहे मना कर रहे हैं जाने के लिए?
अब माना कर रहे हैं, इनको अच्छा नहीं लग रहा है कि लोग श्रद्धा, लोगों के प्रति जो श्रद्धा है ये लोग नहीं चाहते हैं कि हिंदुत्व के, हिंदू के प्रति वो श्रद्धा रहे कि अपना धर्म पहचाने, जैसे ये लोग हैं कि अपने धर्म को भूल रहे हैं। हाँ, और जो लोग माना कर रहे हैं भाई कि वहाँ मत जाइए, बाईस तारीख को ये है प्राण प्रतिष्ठा है अयोध्या, आखिर माना कर रहे हैं तभी तो ये लोग को पता नहीं है धर्म क्या है मेरा।
कौन लोग वो अपने धर्म को बोल रहे हैं?
अगर यदि पता उन लोग को रहता तो डट कर बोलते, हिम्मत के साथ बोलते कि नहीं नहीं चलना है तो चलना है।
उन लोग को बुलाइए थोड़ा इधर।
अरे भाई भगवान का प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है तो क्यों नहीं हम जाएंगे? आप नहीं जाइएगा, जो आपका धर्म है, अगर कहीं आपको लगे कि नहीं हमको जाना चाहिए वहां पे तो नहीं जाइएगा, क्या दिक्कत है भैया? हाँ जाइए, लेकिन जाकर वहां विवाद मत कीजिए कि ये वोट किनका है वो वोट किनका है, उससे मतलब मत रखिए। जो आपका काम है भगवान के नाम पे जा रहे हैं तो जाइए, अपना काम कीजिए, चले आइए।
लालू जी, तेजस्वी जी सबको जाना चाहिए लगता है, क्या लगता है आपको?
एकदम जाना चाहिए, क्यों नहीं जाना चाहिए?
क्या कहिएगा उनको आप?
नहीं जा रहे हैं तो वो मुंह छुपा रहे हैं, काहे नहीं छुपाएंगे?
काहे मुंह छुपा रहे हैं?
राम के नाम पे गलत आवाज उठाइएगा तो मुंह नहीं छुपाइएगा, अपने हिंदुत्व के नाम पे गलत आवाज उठाइएगा तो मुंह नहीं छुपाइएगा। काहे काहे नहीं उठा रहे हैं?
तो ये लोग गलत आवाज उठा रहे हैं।
अरे bjp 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 क्या है? bjp बनाया ठीक है, bjp मुद्दा उठाया ठीक है, bjp Ram Mandir बनवा रहा है, तो bjp उतना पैसा लगाया है उस मंदिर बनवाने में कि पूरी जनता लगाई है पैसा? भारत की जनता मंदिर बनाने के लिए लगाया। हाँ, bjp काम किया है, वहाँ का जो मंदिर बनवाने का जो पूरा आयोजन रचा है वो अपना बनाया है, लेकिन पैसा देने वाला तो पूरे भारत के लोग हैं, विदेश के लोग हैं उस मंदिर में, तो हम क्यों नहीं जा सकते हैं? हम क्यों वहाँ अपना मुद्दा उठाएंगे?
तो जाएंगे आप भी?
हम भी जाएंगे।
चलिए और भी लोगों से मिलते हैं और लोगों से भी जानते हैं, एक एक करके उनके बात पर पूछेंगे। सर क्या कहेंगे, राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठान में बहुत लोग जो विपक्ष के कई नेता जो नहीं जाना चाहते।
अभी तो बताइए दिए हैं, अब क्या आप क्या बतावे, आप किसी और से बताइए।
नहीं, आप एक बार फिर से बता दीजिए, क्या लगता है विपक्ष के कई नेताओं ने मना कर दिया जाने से, क्या कहेंगे सर?
क्या मना कर दिया?
विपक्ष के कई नेताओं ने अयोध्या में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठान में जाने से मना कर दिया है।
ये गलत है, मना नहीं करना चाहिए, वो सभी के लिए है। और बहुत अच्छा माने कि जो कई वर्षों से नहीं हो रहा था, जो आज मोदी जी कर दिए हैं सभी हिंदुओं के लिए, तो गर्व की बात है। जाना चाहिए, जाना चाहिए,
चलिए, तो कुछ जाना चाहिए उन लोगों को, लालू जी तेजस्वी जी लोग को जाना चाहिए,
एकदम जाना चाहिए। वो हिंदू नहीं है। <laughs>
विपक्ष के नेता भी जो हिंदू है सभी को जाना चाहिए।
एकदम जाना चाहिए।
चलिए कुछ और लोग हैं उनसे भी जुड़ लेते हैं, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। सर आपने सुना होगा विपक्ष के कई नेताओं ने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठान में जाने से मना कर दिया है, क्या कहेंगे उनके लिए?
वो तो अपना आस्था का चीज है, नहीं जाना चाहता है नहीं जाए, कोई कोई जरूरी थोड़ी है कि हम हमारा हम सामने म्यूजियम बना हुआ, हमको आज तक इच्छा हुआ है नहीं तो हम नहीं गए देखने, ये तो मन की बात है।
एक मिनट,
आपकी इच्छा है आप जाइए, नहीं इच्छा है नहीं जाइए, इसमें क्या दिक्कत है? कोई जा रहा है कोई नहीं जा रहा है, ये तो इच्छा की बात है, आस्था की बात है, इस पर कोई प्रेशर नहीं है कि वो जावे करे। राम मंदिर हो रहा है, आस्था होगा हम भी जाएंगे, जिसको नहीं आस्था वो नहीं जाएगा।
आपको खुशी है मंदिर बनी? मतलब
क्या नहीं होगा? अरे हम हिंदू हैं, खुशी क्या नहीं होगा? क्यों नहीं होगा खुशी?
विपक्ष के लोग सवाल उठा रहे हैं इस पर भी।
अब विपक्ष के बारे में हम नहीं ना बता सकते, हम राजनीति तो करते नहीं हैं, ये आस्था की चीज हम तो बता दिए ना। हमारी अगर आस्था होगी तो मस्जिद में जाकर के दर्शन करेंगे, चर्च में जाकर के बाइबल पढ़ेंगे, ये तो आस्था की चीज है। आपको जहां आस्था है वहां जाइए, नहीं आस्था है नहीं जाइए। तो इसमें राजनीति, हम राजनीति के बारे में कैसे बता सकते हैं?
अच्छा, आपको लगता है कि राम मंदिर पर राजनीति हो रहा है, पक्ष हो या विपक्ष हो दोनों?
नहीं, राजनीति कुछ नहीं हो रहा है। राजनीति क्या होगा? राम मंदिर बन रहा है, लोग जा रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठा होगा, भीड़ होगा, पूजा पाठ होगा, तो इसमें राजनीति क्या होगा? राजनीति तो ऐसा कुछ है नहीं। लोग सोच रहे हैं कि राजनीति होगा तो अलग चीज है, राजनीति ऐसा कुछ नहीं हो रहा है।
अपना अपना आस्था है, लोग जाएगा, हिंदू है लोग जाबे करेगा, नहीं कैसे जाएगा।
चलिए, कुछ युवा भी हैं हमारे साथ, हम उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। आ, उनसे बातचीत कर लेते हैं। एक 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 युवा, क्या लगता है आपको विपक्ष के लोगों को जाना चाहिए राम मंदिर, जिन्होंने मना किया है?
जरूर जाना चाहिए।
उन लोगों ने मना कर दिया विपक्ष के कई लोगों ने।
ला हमारे जो मुख्यमंत्री है नीतीश जी और tejashwi yadav जी, वो जो है मस्जिद में जाके चादर ओढ़ाते हैं और हमारा राम मंदिर बना है तो राम मंदिर में क्यों नहीं जाएंगे? हैं, यदि क्रिश्चियन का गुरुद्वारा में जा जाते हैं, वहाँ पे वहाँ पे उसका आस्था है और हमारा राम मंदिर बना है तो राम मंदिर में नहीं जाएंगे।
अच्छा
राम राम मंदिर को लेकर कोई भी तरह का राज राजनीति की बात, राम मंदिर को लेकर कोई भी तरह की राजनीति की बात नहीं होनी चाहिए।
चाचा, क्या लगता है विपक्ष के नेता जो हैं वो राम मंदिर जाने से मना कर दिए हैं, उन लोगों को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
एकदम जाना चाहिए, एकदम। ये, ये तो भगवान की पूजा है, समझे ना। ये तो कोई भी जा सकता है, है ना। हिंदू धर्म में हर कोई जा सकता है, है ना। ये तो ऐसी नेतागिरी या ऐसी की बात तो है नहीं इसमें, है ना।
सबको जाना चाहिए।
सबको जाना चाहिए।
आप कुछ कह रहे थे सर?
नहीं, इन्हीं के बात पर बोल रहे थे कि बहुत अच्छा बोल रहे हैं कि चादर चढ़ाने के लिए मजार पर जाते हैं तो ये अपना हिंदू का एक गर्व की बात है जो बरसों से नहीं हुआ।
जबकि वो हिंदू है, जबकि वो हिंदू है और हिंदू में नहीं, राम मंदिर में नहीं जाएंगे, वहाँ पे राजनीति खोल दी है, bjp बनाया, लेकिन राम राम मंदिर थोड़ी ना कोई राजनीति को, राम सिर्फ bjp का थोड़ी ना है, हम सब का है।
समस्त भारत का है, समस्त भारत के है।
चलिए, तो राम मंदिर समस्त भारत का है और ऐसा कहना है पटना की जनता का। ये लोग आम लोग हैं और यहाँ पर चाय पी रहे थे और चाय पीते पीते इन्होंने अपनी राय रखी है कि विपक्ष के लोग जो मना कर रहे हैं, अगर वो हिंदू है तो उन्हें जाना चाहिए, क्योंकि ये राम मंदिर केवल bjp का नहीं है, ये पूरे भारत की जनता के पैसों से बना है और पूरे भारत की जनता के लिए वो मंदिर है, वहाँ पर सभी को जाना चाहिए। अनिकेत कुमार, bihar tak, पटना।